मूलांक एक आप में से अधिकांश लोगों को मूलांक के बारे में पता ही होगा, अगर नहीं तो हम आपको बताते हैं। जिन व्यक्तियों का जन्म किसी भी माह की एक, दस, उन्नीस या अट्ठाईस तारीख को हुआ है तो उनका मूलांक एक होगा। यदि आपका या आपके किसी जानने वाले का जन्म किसी भी माह की एक, दस, उन्नीस या अट्ठाईस तारीख को हुआ है तो आपको हमारा ये लेख पूरा पढ़ना चाहिए। तो आइए चर्चा करते हैं मूलांक एक के बारे में। मूलांक एक का स्वामी ग्रह सूर्य है और सूर्य को जीवन शक्ति का प्रतीक माना गया है। यदि आपका मूलांक एक है तो आप आप में ईमानदारी नामक गुण की अधिकता रहेगी। आप दृढ़, निश्चयी और सृजनशील व्यक्ति होंगे। आप में नेतृत्व करने की उत्तम क्षमता है, लेकिन आप कुछ हद तक हठी और अहंकार से युक्त भी हो सकते हैं। ऐसे में एक सलाह हम आपको देना चाहेंगे कि अभिमान और स्वाभिमान दोनों में अंतर होता है। आप दोनों को पहचान कर ही आचरण करें। आप भली भांति जांच कर लें कि जिसे आप स्वाभिमान समझ रहे हैं कहीं उसने अभिमान का रूप तो नहीं ले लिया है। यदि आप अभिमान से बचकर स्वाभिमान तक सीमित रहते हैं तो आपकी गणना श्रेष्ठतम लोगों में होगी, क्योंकि आप अति महत्वाकांक्षी, आकर्षक व सुंदर, स्वकार्य में दक्ष, कार्यपटु, विचार प्रधान, त्वरित और सही निर्णय लेने में दक्ष हैं। आप सतत क्रियाशील, कर्म प्रधान, अपने आदर्शों का निर्वाह करने वाले, बात के धनी, सुनने पर अडिग एवं सैद्धांतिक व्यक्ति हैं और ये गुण श्रेष्ठतम बनाने में बहुत सहायक होते हैं। प्रसिद्ध फिल्म अभिनेत्री ऐश्वर्या राय बच्चन मूलांक एक वाली ही हैं और फिल्म इंडस्ट्री में कोई गॉडफादर न होने के बावजूद उनकी गणना श्रेष्ठतम अभिनेत्रियों में की जाती है। मूलांक एक वाले व्यक्ति किसी के अधीन काम करना पसंद नहीं करते। ये निडर, साहसी व स्वाभिमानी होते हैं। जीवन में आने वाली कठिनाइयों से ये घबराते नहीं हैं, लेकिन ऐसा भी देखा गया है कि इनमें से कुछ लोग बिना स्वार्थ के कोई काम नहीं करते, लेकिन शायद इनका यही गुण इन्हें सफलता दिलाने में भी सहायक होता है। यदि मूलांक एक वालों की शिक्षा की बात की जाए तो प्रायः ये लोग उच्च शिक्षा प्राप्त करते हैं। इनमें से कुछ लोगों की रुचि शोध कार्यों में होती है, जिसमें सफलता प्राप्त कर ये लोग खूब सम्मान प्राप्त करते हैं। इनका उत्साही स्वभाव इन्हें लगभग सभी तरह की परीक्षाओं में सफलता दिलाता है। इनके साथ पढ़ने वाले विद्यार्थी और इन्हें पढ़ाने वाले शिक्षक सभी लोग इनका सम्मान करते हैं। यदि इनकी आर्थिक स्थिति की बात की जाए तो सामान्य तौर पर इनकी आर्थिक स्थिति अच्छी होती है, इनको धन की कमी नहीं होती। यदि कभी धन की आवश्यकता होती भी है तो ये मित्रों और संबंधियों से धन एकत्र कर ही लेते हैं। हालांकि ये लोग अपनी शान शौकत में भी काफी धन खर्च कर डालते हैं। इन्हें जुआ, सट्टा आदि का शौक पालने से बचना चाहिए, अन्यथा तो इन्हें हानि ही होती है। चापलूसों से भी इन्हें दूर रहना चाहिए, क्योंकि चापलूस इन्हें हानि पहुंचाते हैं। यदि इनके संबंधों की बात की जाए तो सामान्यतः ये भाइयों में बड़े होते हैं और अपने भाई बहनों की पूरी मदद करते हैं। यदि ये बड़े नहीं होते तो भी घर में मुखिया की भूमिका निभाते हैं और किसी भी घरेलू मामले के निर्णय में इनकी सलाह ली जाती है। लेकिन इनके कुछ संबंधी ऐसे भी होते हैं जो इन्हें हानि पहुंचाना चाहते हैं, फिर भी ये उनकी भलाई करते रहते हैं। इनके अधिकांश मित्र दो तीन नौ मूलांक वाले ही होते हैं। वैसे एक छह सात मूलांक वालों से भी इनकी निभ जाती है। यदि विवाह या प्रेम संबंधों की बात की जाए तो बाहर से कठोर दिखने के बावजूद ये अंदर से मृदु स्वभाव व प्रेम के इच्छुक होते हैं। इनका प्रेम संबंध स्थायी रहता है। यदि अपने प्रेमी प्रेमिका से इनका विवाह नहीं भी हो पाता तो भी उनसे मैत्री संबंध रहते हैं और ये एक दूसरे की सहायता करते हैं। ये चाहते हैं कि इनका जीवन साथी धैर्यवान, आज्ञाकारी तथा वफादार हो। इनके संतान कम होती है, फिर भी एक पुत्र अवश्य होता है। ये अपनी संतान को बहुत चाहते हैं, लेकिन अपने प्यार को प्रकट नहीं कर पाते, जिससे संतान को इनके प्यार की कमी महसूस होती है। यदि इनके कार्यक्षेत्र की बात की जाए तो मूलांक एक वाले अच्छे प्रबंधक, विचारक, आईएएस या पीसीएस अधिकारी होते हैं। इनमें जन्म से ही नेतृत्व के गुण होते हैं, अतः ये अच्छे नेता बन सकते हैं। भूतपूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति बिल क्लिंटन व इंदिरा गांधी का मूलांक एक ही है। मूलांक एक अच्छे राजदूत ही सिद्ध होते हैं। इसके अलावा ये डॉक्टर, सर्जन, डेंटिस्ट भी होते हैं। समाचार पत्रों, पत्रिकाओं, सिनेमा, प्रिंटिंग प्रेस के स्वामी के तौर पर भी ये अच्छे सफल रहते हैं। यदि इनके स्वास्थ्य की बात की जाए तो इनकी जीवन शक्ति प्रबल होने के कारण सामान्यतः इनका स्वास्थ्य उत्तम रहता है। फिर भी हृदय रोग, धड़कन की अनियमितता, पेट रोग, आंखों के रोग होने का भय रहता है। इसके अलावा इन्हें बुढ़ापे में रक्तचाप, दृष्टि दोष आदि रोग भी हो सकते हैं। इनके लिए एक, दो, तीन व नौ मूलांक वाली तारीखें और रविवार व सोमवार के दिन शुभ होते हैं। रंगों की बात करें तो पीला, सुनहरा या नारंगी रंग अनुकूल रहता है। आशा है मूलांक एक वाले अपने बारे में इन तथ्यों को जानकर अनुकूल आचरण करेंगे और अपने जीवन पथ को सरल बनाकर जीवन का आनंद लेंगे। नमस्कार।